नमस्कार, आप देख रहे हैं Mass Comm Junction. मैं डॉक्टर प्रदीप कुमार हाजिर हूँ एक और नई वीडियो के साथ। डियर स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे points to remember while writing a feature. जी हाँ, एक feature लिखते वक्त आपको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, किन विशेष बिंदुओं का ख्याल करना चाहिए जब आप feature लिखते। Feature से संबंधित हमारी पहले की वीडियोस में हमने चर्चा की कितने टाइप्स के feature होते हैं, एक feature राइटर में कौन सी क्वालिटीज होनी चाहिए, इवन फोटो feature क्या होता है, इस पर भी हमने वीडियो बनाया। लेकिन जब एक न्यूज़पेपर के लिए, सप्लीमेंट के लिए, एक magzines के लिए जब आप feature लिखते हैं तो कुछ कॉमन चीज़ें होती हैं, कुछ सामान्य चीज़ें होती हैं, कुछ अहम बिंदु होते हैं जिनका ख्याल रखना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, जिसकी चर्चा इस वीडियो में आज हम करने जा रहे हैं। Feature में सबसे महत्वपूर्ण बात है विषय का चयन। जी हाँ, सिलेक्शन ऑफ टॉपिक। कि आप विषय का चयन कैसे करते हैं, किस आधार पर करते हैं। आपका विषय का चयन अगर सही है और उसके बाद की प्रोसेस आपकी सही रहती है तो आपका feature जो है वो इंटरेस्टिंग भी होगा और उसकी काफ़ी सराहना भी की जाएगी। इसलिए आपको feature के टॉपिक का जो सिलेक्शन करना है वो समय, परिस्थितियां और वर्तमान संदर्भ या वर्तमान परिप्रेक्ष्य के हिसाब से करना चाहिए। जैसे अगर होली का त्यौहार है, दीपावली का त्यौहार है या बसंत आने को है, तो आप इन्हीं विषयों के इर्द गिर्द अगर आप चयन करते हैं तो जाहिर सी बात है कि आपके feature को पसंद भी किया जाएगा और उसकी रेलेवेंस भी होगी। ठीक इसी तरह Personality Feature आप देखते हैं, यानी व्यक्तित्व feature आप देखते हैं किसी खास व्यक्ति पर लिखा गया। अक्सर आप देखते हैं बहुत से समाचार पत्रों में ऐसे feature आते हैं। जब कोई व्यक्ति किसी चर्चा में होता है, जब वो लाइमलाइट में होता है, जब सब लोग उसके बारे में चर्चा कर रहे होते हैं, या किसी व्यक्ति ने कोई खास उपलब्धि हासिल की है, जैसे हिंदुस्तान के लिए ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीता नीरज चोपड़ा ने जेवलिन थ्रो में, तो उस वक्त आप उन पे एक feature लिख सकते हैं, Personality Feature लिख सकते हैं, जिसमें बताया जाए कि किस प्रकार उन्होंने यहाँ तक का अपना सफर तय किया, उनकी जर्नी कैसे रही, उनका संघर्ष कैसा रहा, उनकी हॉबीज़ क्या हैं, कैसे उन्होंने खुद को प्रिपेयर किया इस इतने बड़े मंच के लिए। तो जाहिर सी बात है कि विषय का चयन जो है वो बहुत महत्वपूर्ण होता है और जब भी आप feature लिखते हैं तो उसके विषय का चयन करते वक्त इन सब चीज़ों का आपको ध्यान रखना चाहिए। उसमें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का इंटरेस्ट हो, वर्तमान समय में यानी जब वो feature आप लिख रहे हैं उस वक्त उसकी एक रेलेवेंस हो, यानी मौके की नज़ाकत हो, तो आपका जो feature है वो काफ़ी पसंद किया जाएगा। Then title, जब आपने विषय का चयन कर लिया है, उसके लिए सामग्री आपने जुटा ली है, जो भी कंटेंट आपको चाहिए, आपने डिटेल की, आपने इंटरव्यू किया, रिसर्च आपने की, सारी जानकारी जुटाने के बाद जब आप feature लिखते हैं तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना होता है कि आपका जो टाइटल है, शीर्षक जो है feature का, वो बड़ा शानदार होना चाहिए। बिकॉज जो टाइटल होता है, चाहे वो समाचार का है, feature का है, वो एक विंडो होता है, खिड़की होता है एक तरह से यानी जिसके ज़रिए आप उस feature को देखते हैं, जिसके ज़रिए आप समाचार को देखते हैं। तो टाइटल जो है feature का वो हमेशा अट्रैक्टिव होना चाहिए, बहुत अच्छी हिंदी, बहुत अच्छे शब्द, बहुत बड़ा टाइटल नहीं होना चाहिए और टाइटल ऐसा हो जो सबकी जुबान पे। तो इसलिए जब भी आप feature लिखें तो आप शीर्षक जो है उस पर खास अभ्यास करें और उस कोशिश करें कि शीर्षक ऐसा हो जो सबको पसंद आए, अच्छी शब्दावली का चयन उसमें करें, वो ज़्यादा बड़ा ना हो और सबकी जुबान पे चढ़ने वाला होना चाहिए। Then intro, शीर्षक के बाद सबसे पहला जो पैराग्राफ होता है यानी इंट्रोडक्शन जो होता है feature का, यानी आप किसी व्यक्ति के बारे में बता रहे हैं, आप किसी खास प्लेस के बारे में बता रहे हैं, किसी ऐतिहासिक घटना पर आप feature लिख रहे हैं, उस घटना का आज के संदर्भ में क्या वैल्यू है, क्या महत्व है, उससे जोड़ते हुए आज आप feature लिख रहे हैं। यानी जो भी आप feature लिख रहे हैं, जो विषय आपने चयन किया, उसकी जो शुरुआती पाँच छः आठ दस लाइनें हैं वो इतनी प्रभावी होनी चाहिए कि वो रीडर को कनेक्ट कर पाए, रीडर को जोड़ पाए। अगर आपने अच्छा हेडलाइन और अच्छा इंट्रो दिया तो अगर आप रीडर एक बार आपके साथ कनेक्ट हो गया, अगर एक बार आपके feature के साथ कनेक्ट हो जाता है तो अंत तक आपके feature को पढ़ेगा कि उसकी शुरुआत जो बहुत अच्छी है, because well beginning is half done हमेशा कहा जाता है। तो इसलिए शीर्षक के बाद आपको जो इंट्रो है वो काफ़ी प्रभावी होना चाहिए। उसमें आप कोई साहित्यिक पंक्तियां डाल सकते हैं, कोई कोटेशन डाल सकते हैं, उद्धरण डाल सकते हैं और कोई भी मोटिवेशनल किसी की कोट डाल सकते हैं, किसी ने कुछ जो कहा है, तो किसी भी तरीके से आप इंट्रो को जो है बहुत अच्छे तरीके से बनाइए, इससे आपका जो feature है वो ज़्यादा पसंद किया जाएगा। Then discussion, जो बीच का पार्ट होता है जहाँ पे आप एक्सप्लेन करते हैं, यानी किसी व्यक्ति के बारे में अगर आप feature लिख रहे हैं, किसी व्यक्तित्व के बारे में लिख रहे हैं, आप शुरुआती लाइनों के बाद आप उसकी डिटेलिंग करते हैं, जो उस व्यक्ति के बारे में उसकी हॉबीज़ क्या हैं, उसके इंटरेस्ट क्या हैं, उसकी संघर्ष कैसा रहा, उसका स्ट्रगल कैसा रहा, कैसे उसने इस अचीवमेंट को हासिल किया, तो वो सब चीज़ें जो आप बता रहे हैं, लेकिन वो डिटेलिंग जो आप कर रहे हैं, जो एक्सप्लेन आप कर रहे हैं, जो डिस्कशन आप कर रहे हैं, वो बोरिंग नहीं होनी चाहिए। वो एक कहानी के रूप में आपको बताना है जिससे पाठक के दिमाग में एक तस्वीर जो है, पिक्चर क्रिएट हो और उसको बोरियत महसूस ना हो, ऐसे शब्दों का आपको इस्तेमाल करना है। इसकी अगर तुलना करें आर्टिकल से, हम आर्टिकल में भी काफ़ी एक्सप्लेन किया जाता है, डिस्कशन होता है काफ़ी, लेकिन आर्टिकल में जो है ज़्यादा फैक्ट्स होते हैं, लैंग्वेज जो है एक पर्टिकुलर लैंग्वेज एक आर्टिकल की होती है जो कि थोड़ी सी कहीं ना कहीं मुश्किल होती है, टफ होती है। लेकिन feature जो है क्योंकि एक सामान्य आदमी के लिए भी लिखा जाता है, सामान्य आदमी भी इसको पढ़ता है, एक रिक्शा पुलर से लेकर के एक पढ़ा लिखा आदमी, वो सब feature पढ़ना पसंद करते हैं। इसलिए इन सब को मद्देनजर रखते हुए आपको डिस्कशन जो है वो ऐसा नहीं बनाना जिससे कि बोरियत महसूस हो, ज़्यादा आंकड़े उसमें हो। आप उस डिस्कशन को सिंपल रखिए और सीधी सरल भाषा में उस कहानी को प्रस्तुत कीजिए। Then photographs, जो छायाचित्र हैं वो एक feature में रंग भरते हैं। अगर आप एक feature लिख रहे हैं तो उस feature से संबंधित आपके पास बहुत अच्छे फोटोग्राफ्स होने चाहिए, क्योंकि अगर आप देखते हैं अगर आपका हाफ पेज का भी feature है जो newspaper में पब्लिश होता है तो कम से कम तीन या चार अच्छे फोटोग्राफ्स में होने चाहिए। अगर फुल पेज feature आपका है तो सात आठ अच्छे अच्छे फोटोग्राफ्स कम से कम उसमें पब्लिश किए जाते हैं।
तो ऑन एन एवरेज अगर एक पेज का आप लिख रहे हैं तो सात से आठ आठ आपके अच्छे फोटोग्राफ्स होने चाहिए। कटआउट्स आप लगा सकते हैं, इससे feature की प्रेजेंटेशन भी अच्छी होगी और दूसरी बात जो आप उस feature में बता रहे हैं उसमें क्रेडिबिलिटी भी आएगी। इसलिए feature होता है, feature में टेक्स्ट के साथ साथ जो फोटोग्राफ्स हैं, छायाचित्र हैं, वो भी उसमें रंग भरते हैं। इसलिए फोटोग्राफ्स का इस्तेमाल आप कीजिए, लेकिन उन फोटोग्राफ्स की एक रेलेवेंस होनी चाहिए। जो feature आपने लिखा है उससे कहीं ना कहीं उनका जुड़ाव होना चाहिए, इरेलीवेंट फोटोग्राफ्स आप उसमें ना लगाएं। देन पंच लाइन, या इसको हाईलाइटर भी बोल देते हैं कुछ जगह, यानी उस feature में अगर आपका वन पेज का feature है, एक पेज पूरा आपने feature के लिए लिया है, तो उसमें से जो जिस्ट है, जो निचोड़ है उस कहानी का, जैसे जस्ट लाइक जब एक न्यूज़ लिखते हैं हम तो उस न्यूज़ की हम सब हेडिंग देते हैं, उसमें भी हाईलाइटर हम देते हैं, तो उसमें से पाँच छः लाइनें, आठ दस लाइनें आप पंच लाइन के तौर पे निकाल सकते हैं। यानी उस पूरे आर्टिकल का निचोड़, अगर कोई पाठक पूरा feature आपका नहीं पढ़ पाता है तो उस feature में से जो निचोड़ है, दस से बारह लाइनें हैं जिसको पढ़ पाए और उसको बेसिक इन्फॉर्मेशन उसकी मिल जाए, लेकिन वो सारे का निचोड़ होना चाहिए। तो पंच लाइन भी आप दे सकते हो और ये लिखना अपने आप में बहुत कला होती है, बिकॉज एक आर्टिकल को या feature को एक पेज का लिखना बड़ी बात है, लेकिन उसमें से अगर आपको कहा जाए कि सारी जो आपने लिखा है उसको सार में सात से आठ लाइनों में उसका निचोड़ कीजिए, उसको एक जिस्ट के रूप में लिखिए, तो काफ़ी चैलेंजिंग होता है। इसलिए पंच लाइन जो है वो आपको देनी चाहिए feature में, ताकि पाठक जो है उसको थोड़े शब्दों में आपके feature को, आपकी कहानी को समझ पाए। देन रिक्रिएशन, जैसे कि हमने पहले डिस्कशन के दौरान भी बताया, feature जो होता है वो एंटरटेनिंग होता है, वो मनोरंजन के लिए भी होता है। न केवल वो पाठ पाठकों को सूचना देता है, उन्हें शिक्षित करता है, बल्कि उनका मनोरंजन भी करता है। आर्टिकल जो है वहाँ पे इंफॉर्मेशन ज़्यादा रहती है, वह मनोरंजन जो है वो थोड़ा सा कम पार्ट रहता है। न्यूज़ जो होती है, न्यूज़ में भी आपको इन्फॉर्मेशन मिलती है, आप शिक्षित भी होते हैं, लेकिन मनोरंजन का पार्ट थोड़ा सा अलग होता है। लेकिन जो feature होता है उसमें इंफॉर्मेशन भी होती है, एजुकेशन भी होती है, एंटरटेनमेंट भी होता है और कई बार ह्यूमर भी होता है। यानी आपको पढ़ने के लिए प्रेरित करता है, आपको रोमांचित करता है, थ्रिल थ्रिल होता है उसमें, यानी थ्रिलिंग होना चाहिए आपका feature, जो जो रिक्रिएशन करे, यानी मनोरंजन करे, पढ़ के उसको मजा आए और एक हल्का फील करे हर आदमी उसको पढ़ने के बाद। देन पॉजिटिविटी, सकारात्मकता। अगर आप Feature Writing कर रहे हैं तो आप इस बात का ख्याल रखें कि आपका जो feature है वो पॉजिटिव मोड में लिखा जाना चाहिए। उसमें ज़्यादा सवाल करना है या उसमें समस्याओं को खड़ा करना है, ऐसा नहीं होना चाहिए, बल्कि अगर आप समस्याएं खड़ी भी कर रहे हैं तो उस समस्या का एक समाधान आप सुझाइए अपने feature के जरिए, ताकि वो एक सकारात्मक संदेश लेकर जाए और पढ़ने वाले जो पाठक हैं उन तक भी एक सकारात्मक संदेश पहुंचे और उनका जो दिन है वो बेहतर हो पढ़ने के बाद। तो इसलिए एक पॉजिटिव सोच के साथ, एक पॉजिटिव अप्रोच के साथ आपको एक सकारात्मक रवैये के साथ feature लिखना चाहिए और एक सकारात्मक संदेश जो आपके feature के माध्यम से जाना चाहिए। तो डियर स्टूडेंट्स, आज हमने बात की उन महत्वपूर्ण बिंदुओं की जो feature लिखते वक्त एक फीचर राइटर को ध्यान में रखने चाहिए। इसी के साथ अब हम आपसे विदा लेते हैं। जल्द हाजिर होंगे एक और नई वीडियो के साथ। आप जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Mass Comm Junction. धन्यवाद।